आज हम आपको लद्दाख रोड यात्रा पे लेकर जा रहे हैं हमने अपनी यात्रा दिल्वी से लह के लिए फ्लाइट से शुरू की और अब हम लद्दाख में रोड ट्रिप शुरू करने जा रहे हैं चलिए इस सुन्दर सफर का आनंद लें लद्दाख की सड़कों पर एक पाइक राइट का अनुभव सचमुच अद्वितिये होता है जब आप उस महान परवत माला के साथ साथ चल रहे होते हैं जिसे रेद की चादर से ढखा हुआ महसूस होता है और आपके आसपास वो गहरी घाटियाओं भैली होती हैं तो वास्तव में वह अनदेखी और अनुभूती का आद्वितिये संगम होता है उस क्षण में आपको स्वयम को अद्वितियता की एक नई दर्शन की ओर ले जाता है जिसे शब्दों में व्यक्त करना मुश्किल होता है वास्तव में वह अनुभव सिर्फ एक यात्रा नहीं होती बलकि एक आध्यात्मिक संगीत की तरह होती है जो आपके मन को जूच आती है और आपकी आत्मा को शांति प्रदान करती है ददाक की वो एक मात्र सडकें जो मानवता और प्राकृतिक सौंदरे के आध्यात्मिक संगम का प्रतीक है जब आप वहाँ बाइक पर सवार होते हैं तो वहाँ के महान परवतों की छायनी उंजाईयों ने आपको अपनी भव्यता में लिप्टा लिया होता है सिर्फ रास्ते पर चलते हुए ही नहीं बलकि अपनी आत्मा के साथ भी संगठित होकर वहाँ के मौसम से चुड़ने का अनुभव वास्तव में अध्वितिये होता है जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हैं वायु मंडल की धंडक और शान्ति ने आपके मन को छूलिया होता है और आपको एक नई परिभाशा देता है कि सुख और शान्ति क्या होती है वहाँ के विशाल समुत्र से घिरे रास्ते आपको आत्मा की कहराईयों में ले जाते हैं जहां आप सिर्फ एक सामान ने सफर करता नहीं बलकि एक आत्म साथ होते हैं इस अनूठे सफर में हर कोने से उत्कृष्टता की खोच करने का अवसर मिलता है और आप एक नए परिप्रेक्ष से अपने जीवन को देखने का साहस करते हैं यहां आकर आपको वास्तविक्ता का सामना करने का मौका मिलता है और आप खुद को एक नई पहचान देते हैं इस अनुभव से आप न केवल अपने शारेरिक सीमाओं को पार करते हैं बलकि आत्मा की उँचाईयों तक पहुँचते हैं और वहां के एकता और शान्ती के साथ जुड़ते हैं लद्दाख की वो जगह जहां धर्ती की सबसे उच्च सड़कें हो रहे होती हैं जब आप उस एकल मार्क पर बाइक चलाते हैं तो आपका मन और आत्मा एक होते हैं हर पल, हर मीटर आपको एक नया दृष्य दिखाता है जिसमें उस सुंदर्ता का संगम है जो प्रकृती ने खुद की खासियत में छुपाई है परवतों की उंचाईयों से घिरे रास्ते जैसे की आपको आत्मा के साथ एक समवाद में ले जाते हैं जहां शान्ती और स्थिर्ता का मनो वैज्ञानिक अनुभव होता है जब आप वहां सवार होते हैं तो आप वास्तव में अपने आप से मिलते हैं और वहां का सानिध्य आपको आपकी असली शक्तियों और सीमाओं से रूबरू करवाता है वहां की ध्वनियों और मौसम की विविधता आपको एक नई दिशा में ले जाती है जो आपके जीवन को एक नया मतलब देती है वहां की सुनहरी धूप और बरफीली हवाएं आपको एक अलग दुनिया में ले जाती है जहां मानवता और प्रकृती का अद्वितिय संगम आपकी आत्मा को छू जाता है इस अनूठे सफर में आप खुद को पुना खोचते हैं और वास्त्वी खोशी और संतुष्टी की अर्थ पूर्णता समझते हैं झाल को पूर्णता समझते हैं